गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जोहार। चलिए शुरुआत करते हैं। ध्यान दीजिएगा, कंप्लीट देखना है आज का जो करंट अफेयर को। 17 जनवरी है आज। पहला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में नारंगी चमगादड़ मिला है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। ध्यान दीजिएगा, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। याद रखना है दोस्तों कि कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में नारंगी चमगादड़ मिला है और पंखों पर जो है नारंगी रंग का काले धब्बे बने हुए हैं। ध्यान दीजिएगा कि ये देश भर में अब तक जो है सिर्फ 3 जगह दिखा है और इसके जबड़ों में जो है 38 दांत होते हैं। ये प्रजाति भारत समेत दोस्तों कुछ एशियाई देशों में पाई जाती है। और देखिए, भारत में सबसे पहले इसे 2019 में केरल में देखा गया था और उसके बाद जो है 2020 में उड़ीसा में देखा गया और तीसरी बार कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में इसे देखा गया है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा किस राष्ट्रीय उद्यान में। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किसके नाम पर वीरता के क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाएगा? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, पिक पहचान जाइए। ऑप्शन नंबर आपका ए सही है दोस्तों, माता बहादुर कलारिन। ध्यान दीजिएगा, माता बहादुर कलारिन। ध्यान देना है दोस्तों कि माता बहादुर कलारिन के नाम पर दोस्तों छत्तीसगढ़ में बेटियों को वीरता के क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाएगा। और माता बहादुर कलारिन दोस्तों कलार सिन्हा समाज से थी, ध्यान दीजिए। और याद रखना दोस्तों कि बहादुर कलारिन बाई जी के प्रचलित किस्से लोक कथाओं में सुनने मिलते हैं। और छत्तीसगढ़ के बालोद जिले से दोस्तों देखिए 26 किलोमीटर दूर चिरचारी गांव में उनकी स्मारक व मंदिर स्थित है, याद रखना है, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा दोस्तों संरक्षित है और इसे बहादुर कलारिन की माची के नाम से भी जाना जाता है, है ना। और इसके बारे में जो कहानी अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो दोस्तों, है ना, टेलीग्राम में उपलब्ध है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए, वर्ष 2023 का प्रतिष्ठित सरस्वती साहित्य सम्मान किसे दिया जाएगा? हम लोग पूर्व में भी देखे थे, ठीक है, नवंबर में, तो अभी और हाल ही में और चर्चा में है तो देखेंगे। ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है डॉक्टर संजय अलंग। ध्यान देना है डॉक्टर संजय अलंग। याद रखिएगा दोस्तों कि इस वर्ष का प्रतिष्ठित सरस्वती साहित्य सम्मान साहित्यकार और इतिहासकार डॉक्टर संजय अलंग को दिया जाएगा। और यह पुरस्कार उनके द्वारा छत्तीसगढ़ की इतिहास और संस्कृति पर किए गए विशिष्ट शोधों और शोधात्मक इतिहास लेखन को रेखांकित करते हुए दिया जा रहा है। ध्यान देना है, वह प्रशासनिक अधिकारी भी हैं, वे बिलासपुर व सरगुजा संभाग के कमिश्नर हैं, याद रखना है।
ध्यान देना है कि उन्हें कविता के दिनकर सम्मान, श्रीकांत वर्मा सम्मान आदि साहित्य के दोस्तों कई सम्मान जो है मिल चुके हैं। ध्यान दीजिएगा कि उनकी जो पुस्तक है छत्तीसगढ़ इतिहास और संस्कृति को भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा सर्वश्रेष्ठ शोध शिक्षा लेखन का सर्वोच्च और प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला था। ओके, ध्यान दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा कि सरस्वती साहित्य सम्मान दोस्तों के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला साहित्य पुरस्कार है और यह पुरस्कार जो है प्रतिवर्ष भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज भाषाओं के अनुसार प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्य कृति को दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा ये सब पॉइंट को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए ये वाला प्रश्न, देखिए निम्नलिखित में से किस जिले में छत्तीसगढ़ का पहला शहीद पार्क बनाया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लाइफ टाइम आपको याद रखना है इसको। ऑप्शन नंबर आपका बी सही है। ओके, ध्यान देना है बलरामपुर, याद रखिएगा बलरामपुर। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बलरामपुर में राज्य के पहले शहीद पार्क का लोकार्पण किया है और बलरामपुर में प्रदेश के पहले शहीद पार्क को लगभग 40 लाख रुपए की लागत से तैयार किया गया है। इसके निर्माण के लिए नगर पालिका को नोडल एजेंसी बनाया गया था और बलरामपुर के शहीद चौक पर स्थापित इस पार्क में शहीदों की जो है प्रतिमाएं स्थापित की गई है। ध्यान दीजिएगा किस जिले में बनाया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये है देखिए केरल का कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है कोल्लम। ध्यान देना है कोल्लम, ध्यान दीजिएगा केरल का कोल्लम जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया है। ध्यान देना है, ध्यान देना है कि इसकी घोषणा जो है केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने कोल्लम के एक समारोह में की। ध्यान दीजिएगा संविधान साक्षर जिला है ना, सभी लोग संविधान पढ़ चुके हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये है देखिए किस फिल्म ने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जीता है? ऑप्शन है यहाँ पर, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, आर आर आर। ध्यान देना है आर आर आर। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि फिल्म आर आर को 28वें क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साथ ही फिल्म के चर्चित गाना, देखिए चर्चित सॉन्ग नाटू नाटू को बेस्ट सॉन्ग का अवार्ड मिला है और यह सॉन्ग एम एम कीरावानी द्वारा दोस्तों कंपोज किया गया है। ध्यान देना है एम एम कीरावानी। और अभी हाल ही में दोस्तों नाटू नाटू सॉन्ग को गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स के बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला था। ध्यान देना है, याद रखिएगा ये सब पॉइंट को। चलिए देखिए निम्नलिखित में से किस जिले के कुदरगढ़ में माता बागेश्वरी का मंदिर स्थित है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी सही है। ध्यान दीजिएगा सूरजपुर में है, याद रखना है सूरजपुर। ध्यान देना है कि सूरजपुर जिला में ओडगी प्रखंड मुख्यालय अंतर्गत कुदरगढ़ वन में माँ बागेश्वरी का मंदिर स्थित है और यह मंदिर जंगल में 1500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ एक बड़े से चट्टान को काट कर जो है कुदरगढ़ी माता की जो है प्रतिमा स्थापित की गई है। लाल पत्थर से निर्मित माता की जो है प्रतिमा का स्वरूप अष्टभुजा महिषासुर मर्दनी का है, ध्यान दीजिएगा। इसके पास ही सूरज झरना स्थित है, याद रखिएगा। और इसके नाम से ही याद रखना है, कुदरगढ़ के नाम से ही मिलता जुलता एक और है कुरदर वैली, ध्यान देना है। कुरदर वैली जो है वो बेलगहना में स्थित है, बेलगहना ये बिलासपुर जिला के अंतर्गत आता है, ध्यान देना है। चलिए, निम्नलिखित में से किस जिले में मोर ध्वज महोत्सव मनाया जाएगा? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है रायपुर। ध्यान दीजिएगा रायपुर, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस पर्वत में मकर संक्रांति के अवसर पर मेला लगता है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी शिशुपाल पर्वत। ध्यान देना है दोस्तों शिशुपाल पर्वत। देखिए निम्नलिखित में से किस जिले में फाइव जी सेवा शुरू कर दी गई है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है उपरोक्त दोनों। ध्यान देना है रायपुर और दुर्ग दोनों, ये है आपका देखिए रायपुर और ये आपका दुर्ग, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से किस पहाड़ी को राम वन गमन पथ से जोड़ा जाएगा? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है देखिए रामचौरा पहाड़ी। ध्यान देना है दोस्तों रामचौरा पहाड़ी। देखिए निम्नलिखित में से कौन मिस यूनिवर्स 2022 चुनी गई है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है option number B R Bonny Gabriel. याद रखना है आर बोनी गैब्रियल। देखिए हाल ही में चर्चित देवपहरी व गोविंद झुंझा जलप्रपात छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है यहाँ पर, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कोरबा। ध्यान देना कोरबा में है। चलिए ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, इस प्रश्न का जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। हाल ही में चर्चित डे भवन निम्नलिखित में से किस जिले में है? ऑप्शन को देखिएगा और कमेंट्स में करिएगा इसका जो है आंसर। चलिए आप हमसे जुड़ सकते हो दोस्तों टेलीग्राम चैनल से, इसका जो पीडीएफ है डाउनलोड कर सकते हो। इंस्टाग्राम से भी अगर जुड़ना है तो जुड़ सकते हो और फेसबुक से भी अगर आप जुड़ना चाहते हो तो जुड़ सकते हो। चलिए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एसआई का तो आपको पता ही है आ गया है, तैयारी शुरू कर दीजिए। पीएससी का भी अगर आप तैयारी करते हैं तो शुरू कर दीजिए गंभीरता के साथ। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों।